बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम क्या करने वाले हैं, मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करेंगे using the same function in our main project. हमने जो कल काम किया था वो डे वन में मैंने शिफ्ट कर दिया, आज का जो काम है डे टू में सेम प्रोजेक्ट में शिफ्ट करूंगा। स्क्रीन मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये मैंने दो प्रोजेक्ट बना लिए, ठीक है। पहला प्रोजेक्ट है डे वन का, जिस पे आपने कल वाली सारी असाइनमेंट या सारी चीज़ें देखनी है, और इसमें लास्ट में मैंने आपको एक असाइनमेंट दी थी जो आज मैंने उसका सोल्यूशन भी आपको प्रोवाइड कर दिया। So day one is here. आज हम काम करेंगे डे टू पे। तो मैं डे टू वाली जो रिपोर्ट है वो यहाँ पे आपके सामने ओपन करता हूँ, I P Y N B file, और function to impute null values जो है हमने पहले, पहले इसको बना लिया। इसमें से डेटा उठाना है और डे टू में मैंने एक ही स्निपेट के अंदर डालना है, ठीक है। सो स्क्रीन आपके सामने है। I can understand कि आज स्क्रीन थोड़ी सी हमारे से नाराज़ है और स्क्रीन जो है ना वो थोड़ा सा मसला जो है वो हमारे साथ कर रही है। So I am really sorry for that, but इंशाल्लाह अब ये मसला नहीं होगा। सो डे टू मैंने स्टार्ट कर लिया जनाबे वाला। मैं डायरेक्टली चलूँगा वहाँ पे जहाँ पे हम डीलिंग विद मिसिंग वैल्यूज़ की बात कर रहे हैं, ताकि हमारे पास जो मसले मसाइल हैं वो उससे आगे जो हम कर रहे हैं काम वहीं पे ख़त्म हो जाए। तो मैं ये सारे के सारे column dealing with missing values वाले उनको रिमूव कर रहा हूँ, और असाइनमेंट जो थी वो भी आपकी यहाँ से रिमूव कर दी, ताकि हमारे पास सिर्फ एंड the and जो है वो ये वाला आउटपुट वाला कॉलम ले। अब हमने मिसिंग वैल्यूज़ के साथ डील करना है। यहाँ पे मैं एक लाइन लगा देता हूँ अपने काम को सेपरेट करने के लिए, और एक आपको और चीज़ दिखाता हूँ, अब आपको मज़ा आएगा। यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, कंट्रोल आई करता हूँ, सॉरी not like that, यहाँ पे को पायलट में जाके इनलाइन चैट में जाके मैं यहाँ पे कहता हूँ make this yellow with P X one fifty size and bold font. यहाँ पे मैं ऐसे लिखूंगा तो ये गिटहब को पायलट मुझे एच टी एम एल का या सी एस एस का कोड जो है वो लगा के इस पूरी की पूरी हेडिंग को थोड़ा सा चेंज करके प्रोवाइड करेगी। And usually it works in in a nice way. और आप देखेंगे अभी कि हमारे पास किस तरीके से स्टाइल आता है। अगर ये आ गया तो ठीक है, ना पैड़ी लगेगी। तो उसने क्या किया, पिछला पिछली चीज़ ही चेंज कर दी है। सो फाइल पाथ हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ डीलिंग विद मिसिंग वैल्यूज़, ये वाली चीज़ चाहिए। और यहाँ से टेक्स्ट हमें जो है वो इतना सा चाहिए, dealing with missing values. Background colour नहीं करना, हमने कलर करना है। Let's see, ये हमारे पास जनाब इस तरीके से येलो कलर से आ गया। तो इसको आप 350, 450 भी कर सकते हैं, it's totally up to you, ठीक है। सो यहाँ पे आपको डायरेक्टली नजर आएगा डीलिंग विद मिसिंग वैल्यूज, और ये कोड आपको मिल जाएगा। ये बेसिकली आपके पास स्टाइलिंग है और स्टाइलिंग आप इसके अंदर कर सकते हैं। So dealing with missing values आपके पास ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे। यहाँ पे मैं लिखता हूँ we are going to make a function to deal with missing वैल्यूज़, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसको मैं कर देता हूँ मार्कडाउन के सेल के अंदर। अब हम क्या करेंगे, उस फंक्शन को लिख के सारे का सारा काम जो हमने किया मैंने सिर्फ यहाँ पे उसको लेके आना है। I am not going to do anything. जारी बात है ये सारी की सारी लाइब्रेरीज हैं, मैं इनको, जारी बात है हमने पहले ऊपर ऑलरेडी इंपोर्ट कर ली है लाइब्रेरीज, ठीक है। तो अगर आप स्टार्ट में जाएंगे इस नोटबुक की, अगर आप आउटलाइन में जाएं तो यहाँ पे स्टार्ट के अंदर ही आप, आपके पास एम्स एंड ऑब्जेक्टिव के बाद एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस के अंदर लाइब्रेरीज आपने इंपोर्ट की हुई हैं बिल्कुल बिगनिंग के अंदर। सो मैं वहाँ पे नहीं जाता, इंपोर्ट हम नहीं करते, डेटा भी हमने लोड कर लिया, हमने स्टार्ट करना है यहाँ से, ठीक है, मिसिंग वैल्यूज़ के कॉलम से, और मैं सिंपली वो चीज़ें उठाऊंगा जो मुझे ज़रूरी चाहिए। सो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, या अगर आप तीनों भी करना चाहें it's up to you. So मैं इसको थोड़ी सी डिपेंड करता है कि आप एडवांस लोगों के लिए बना रहे हैं अपनी नोटबुक या आप बिल्कुल बिगिनर्स के लिए बना रहे हैं। सो मैं ये कहूँगा कि आप इनको बिगिनर्स और प्लस एडवांस दोनों के लिए बनाएं। तो मैं सबसे ऊपर वाली सारी चीज़ों को रन करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करने से एग्जीक्यूट अबव सेल्स हो जाएगा। अब इसको मैं रन करता हूँ तो ये मेरे पास मिसिंग वैल्यूज़ आ गई। अब आगे चलते हैं, ये वाला जो है categorical column and numeric column, आप इसको भी पेस्ट कर सकते हैं, और otherwise you can do something like this. ये जो बुलियन और न्यूमेरिक कॉलम है, मैं भी ये वाला तरीका जो है यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। सो आपके पास ये सारे के सारे आ गए। अब हमने क्या करना है, इस पूरी की पूरी चीज़ को कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये हमारे पास फंक्शन साहब बन गए। ये मैंने वही फंक्शन यहाँ पे उठा के डाल दिया, ये हमारे पास रन कर गया। और यहाँ पे हम देखते हैं जनाब, बिफोर मिसिंग वैल्यूज़ का तो हमें पता है क्योंकि हमने ऊपर निकाली है, बल्कि ये हम निकालते हैं जनाब दोबारा से यहाँ पे कर लेते हैं। चलें हमारा क्या जाता है, ये हमने मिसिंग वैल्यूज़ इम्प्यूट कर, इम्प्यूटेशन से पहले लिख ली, और हमने यहाँ पे रिमूव वार्निंग करके इम्प्यूट मिसिंग वैल्यूज़ यहाँ पे कर ली। ये हमारे पास इम्प्यूट हो गई जी missing values, and there is something wrong, let's see क्या रॉन्ग है। Name mean squared error is not defined. तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाके एक्यूरेसी के साथ mean absolute error, mean squared error और आर स्क्वायर स्कोर, ये जितने भी मैट्रिक्स हैं आप इनको इंपोर्ट करेंगे जो हमने यूज़ किए हैं आर स्क्वायर स्कोर तक के। और अब मैं क्या करूँगा, दोबारा से नीचे जाऊँगा। ये आपकी एफिशिएंसी पे डिपेंड करता है, एंड I am hopeful कि अगर आप मेरे साथ पिछले चार माह से ये सब कुछ सीख रहे हैं ना, तो now you know how to deal with these things, ठीक है। सो ये छोटी छोटी एरर्स जो हैं ये आपके साथ बार बार होनी है। तो मैं यहाँ तक सारे के सारे सेल रन करता हूँ। If everything is running fine, यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आएगा। मैं इसको रन करता हूँ एंड you can see कि आपकी मिसिंग वैल्यू सारी की सारी इम्प्यूट हो चुकी हैं। अगर आप इसको टेक्स्ट एडिटर में ओपन करना चाहते हैं, here you have the whole report of missing values imputation. I don't need, इस वजह से मुझे कोई इशू नहीं है। यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज इम्प्यूटेशन हमारे पास अगर शो होती है कि नहीं होती, एट द एंड आप क्या करेंगे, यहाँ पे दोबारा से चेक कर सकते हैं कि आपकी मिसिंग वैल्यूज़ कितनी पड़ी हुई हैं। सो, अगर मैं यहाँ पे D F dot null, कोई भी मिसिंग वैल्यूज़ हमारे पास नहीं है, सारी की सारी जीरो है, ठीक है। तो ये हमने डील विद मिसिंग वैल्यूज़ यहाँ पे देख लिया। अब आप अगर गौर करें आपके डेटा के अंदर कोई भी मिसिंग वैल्यूज़ नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर मैं डी एफ डॉट हेड करूँ तो यहाँ पे आप देखें जी सारी की सारी जो आपके कॉलम्स हैं वो सारे के सारे फुल हो चुके हैं। अब आपके पास कोई भी मिसिंग वैल्यूज़ नहीं है। Now your data set is complete, ठीक है। ये एक मेन तरीकाकार होता है जब भी आप किसी चीज़ पे काम करते हैं। आपकी मिसिंग वैल्यूज़ जनाबे वाला यहाँ पे इम्प्यूट हो चुकी हैं। And this is how you work on imputing missing values. ये नोटबुक जो है डे टू की, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ अभी, और आप इसको रन करके अपने पास देखें कि if everything is running fine until here, और आपके पास अगर मिसिंग वैल्यूज़ इम्प्यूट हो जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे आपने लिखना भी है, यहाँ पे क्या लिखना है, write down the steps of imputing missing values and why did you choose those steps, ठीक है। अगर रिग्रेशन का किया, क्यों किया, फंक्शन बनाया, क्यों बनाया, इसको एक्सप्लेन करना है ताकि आपका, आपकी एक्सपर्टीज जो है वो वहाँ पे नजर आए लोगों को, ठीक है। ये फंक्शन बनाने का मकसद ये था कि सब कुछ ऑटोमेटिक हो जाए। मैं आपके सामने इसको फेच कर रहा हूँ जी, यहाँ पे missing values day two for project, for complete project, complete project. ये अभी आपके पास जनाबे वाला कमिट हो चुका है सब कुछ। आपके पास मिसिंग मिसिंग वैल्यू इंप्यूटेशन का फंक्शन भी आ चुका है। गिटहब की रेपोजिटरी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दिया हुआ है। प्लीज़ गो अहेड और इनको पहले चला के एक दफ़ा देखें और फिर हमारे साथ आगे मूव कीजिएगा। अभी आप सभी ऐसा करें कि जाके उस वैल्यू को, मिसिंग वैल्यू वाली जो मैंने अभी आपको नोटबुक दी है, इनको चेक करें और इसको कोशिश करें रन करने की और देखने की, ठीक है जी। यहाँ तक क्लियर होगी सारी बातें, होपफुली होगी होंगी यार, इतनी मेहनत कर रहे हैं सभी लोग और I really appreciate जिन्होंने ये फंक्शंस बनाए हैं और I really appreciate कि जिन्होंने इस बारे में सोचा। I know that कि फंक्शन बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन जब आप अटक गए तो अटक गए। So we will move now towards outliers, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक तो बनता है। सो यहाँ पे तीन से पाँच मिनट की ब्रेक है, बल्कि पाँच मिनट की ब्रेक है यहाँ पे। और अगर आप मेरे साथ काम कर रहे हैं तो प्लीज़ इस ब्रेक के अंदर नोटबुक को डाउनलोड करें और रन करके कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बताएं if everything is running fine until now और आपको समझ भी आ रही है, ठीक है।